प्यारे बच्चों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, आज से आप सभी के लिए rashtriya aay avn yogyata aadharit chhatravriti pariksha का नया बैच स्टार्ट होने जा रहा है, जिसे अंग्रेजी में national means cum merit scholarship exam भी कहा जाता है। इसको अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है, लेकिन इसका जो पैटर्न होता है, जो सिलेबस होता है, वो सेम होता है। इसमें आपके टोटल 180 क्वेश्चन आते हैं, जिसमें 90 जो क्वेश्चन होते हैं वो मैथ के होते हैं, अर्थात रीजनिंग के होते हैं, और 90 प्रश्न जो होते हैं वो सामाजिक विज्ञान, विज्ञान और गणित से पूछे जाते हैं। तो इसका जो डिटेल्स वीडियो है हम पहले ही बना चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। पूरी जानकारी आपको NMMS exam के बारे में दी जा चुकी है। आज से हम लोग नए बैच को स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिससे जुड़ करके आप फ्री में तैयारी कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे चैनल के माध्यम से जुड़ करके फ्री में तैयारी कर सकें। कोई भी पैसा आपको किसी को भी नहीं देना है। आप सभी लोगों को चैनल पर फ्री में तैयारी करवाई जाती है, ए टू जेड पूरी जानकारी के साथ। आप सभी लोग 2024 में जिन बच्चों ने परीक्षाएँ दी थी उनसे आप पूछ सकते हो कि किस प्रकार से हमारे चैनल के माध्यम से तैयारी कराई जाती है। और आज की इस वीडियो में हम रीजनिंग के कुछ प्रश्नों को हल करेंगे। तो आज की बात करें तो 2024 का यह प्रश्न पत्र आपके सामने है, और इस प्रश्न पत्र में आप देख सकते हैं कि रीजनिंग का जो पोर्शन होता है उसमें 90 प्रश्न पूछे जाते हैं, और इन 90 प्रश्नों में जो पहला चैप्टर आपका पढ़ाया जाता है सादृश्यता परीक्षण का, इससे संबंधित आपके 14 प्रश्न पूछे गए थे। 2024 का यह पेपर है, आप देख लीजिए। इसमें आपका 13 से लेकर के 27 तक के प्रश्न जो है पूछे गए थे, और कुल मिला के 14 प्रश्न पूछे गए थे। तो इस प्रकार से जो प्रश्न हैं वो आपकी काफ़ी संख्या में आते हैं, तो ऐसे प्रश्न आपके गलत नहीं होने चाहिए और ऐसे प्रश्नों को आप सीख करके ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इस टाइप के प्रश्नों को हल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी को हमने बता दिया कि ये जो पहला चैप्टर है वो सादृश्यता परीक्षण का होता है, और ये जो प्रश्न हम लेने जा रहे हैं वो NMMS exam 2020 की परीक्षा में आए हुए प्रश्न हैं। यानी 2020 में जो आपका पेपर हुआ था उसमें ये प्रश्न आए हुए थे। प्यारे बच्चों, यदि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को ही पढ़ लेते हैं तो भी आप NMMS exam को आसानी से पा, पास कर सकते हैं। तो हम पूरी तरीके से एक एक प्रश्न आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से लेते हैं और नए प्रश्नों को भी ऐड करते हैं। तो आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, एक एक प्रश्न को अच्छे से पढ़ते हुए चलिएगा, किस प्रकार से आपको प्रश्न को हल करना है, कैसे आपको सोचना है, सारी जानकारी वीडियो में मिलेगी। तो आइए देखते हैं, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया है 71 नंबर। आप कहेंगे सर 71 नंबर से आपने क्यों स्टार्ट किया, तो इससे पहले हमने दो वीडियो बनाए हैं जिसमें हमने 2013 से लेकर के बाकी के प्रश्न हमने डाल दिए हैं। तो वो प्रश्न अब बार बार हम नहीं पढ़ाएंगे, वो प्रश्न अपने आप से आप पढ़ लीजिए। जब पेपर नज़दीक आएगा तो हम उसको जो है रिवाइज करा देंगे। तो इतना आप कर सकते हैं, प्लेलिस्ट में आपको जाना है, उसमें आपका लगा हुआ है सादृश्यता परीक्षण पार्ट वन, सादृश्यता परीक्षण पार्ट टू और ये आपका सादृश्यता परीक्षण पार्ट थ्री है, जिसमें आज हम कुछ प्रश्नों को हल करेंगे। तो आइए देखते हैं, इकहत्तर नंबर प्रश्न बच्चों दिया गया है कि अमीर का संबंध जिस प्रकार से गरीब से है, उसी प्रकार से दयालु का संबंध किससे होगा। अब यहाँ पर देखो, अमीर के बाद अनुपात लगा है और गरीब लिखा है, इसका मतलब है दो शब्दों में जो संबंध है इधर आपका बाईं तरफ, उसी प्रकार से दाहिने तरफ भी दो शब्दों का संबंध होना चाहिए। तो अमीर का उल्टा गरीब होता है, तो इसी प्रकार से दयालु का उल्टा क्या हो जाएगा आप सभी को सोचना है। तो दयालु का जो विलोम शब्द हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, निर्दयी हो जाएगा। तो सही ऑप्शन बच्चों ए ऑप्शन आपका हो जाएगा, जिसको OMR शीट पर ए ऑप्शन फिल करना होता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, जंगल का संबंध जिस प्रकार से पेड़ से है उसी प्रकार से नदी का संबंध किससे होगा। तो आप सभी को पता है कि जंगल में पेड़ होते हैं और नदी में क्या होता है, तो नदी में पहाड़ तो नहीं हो सकते और नदी में हम पिकनिक भी नहीं मना सकते और नदी में हम गांव भी नहीं बसा सकते। तो नदी में कौन होगा, नदी में नाव होती है। तो देख करके ही इन प्रश्नों के आंसर आप कर सकते हैं। कुछ प्रश्न जो होते हैं वो टिपिकल होते हैं, तो उनके लिए हम ट्रिक आपको बताएंगे। तिहत्तर नंबर प्रश्न है, आरी का संबंध लकड़ी से है तो उसी प्रकार से सब्जी का संबंध किससे होगा। तो आरी में लकड़ी लगी होती है ना, तो सब्जी का संबंध किससे होगा, तो चम्मच से, चाकू से, भोजन से या दुकान से। तो देखो सब्जी का संबंध बच्चों हो जाएगा आपका भोजन से, इसका B option is the right answer. इसके बाद चौहत्तर नंबर प्रश्न है, इसको आप सोचिए क्या होना चाहिए, पहले आप सोच लीजिए उसके बाद वीडियो को स्टार्ट कर लीजिए। वीडियो अगर फास्ट लगे तो रोक करके आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद आंसर आप देखिए, तो सुख का संबंध दुख से है, तो सुख और दुख ये आपस में क्या है, विलोम शब्द हैं। तो उसी प्रकार से आशा का विलोम शब्द क्या हो जाएगा, निराशा। ए ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पचहत्तर बच्चों दिया गया है कि जाड़ा, जाड़े का संबंध स्वेटर से है, तो भूख का संबंध किससे होगा। तो जाड़े में जब हम स्वेटर पहनते हैं तो क्या हो जाता है, जाड़ा खत्म हो जाता है। इसी प्रकार से भूख में हम क्या करते हैं कि जो भूख खत्म हो जाए तो हम भोजन करते हैं। तो ए ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर बच्चों दिया गया है, डब्ल्यू अपान डी का संबंध जिस प्रकार से बानवे से है उसी प्रकार से एस अनुपात एच का मान क्या होगा।
तो जिस प्रकार से डब्ल्यू अपान डी बानवे से संबंधित है उसी प्रकार से संबंध इसमें आपको लगाना है। तो पहले आपको विचार करना है कैसे इसमें संबंध लगा है। तो ऐसे प्रश्नों को करने के लिए बच्चों, जैसे आपका A B C D X Y Z आ जाए तो समझ लीजिए कि वहाँ पर आपको एक चीज़ ज़रूरत पड़ेगी, एक से लेकर के ए से लेकर जेड तक, यानी ए टू जेड आपको उनके अंक मालूम होने चाहिए, उनके स्थानों के अंक मालूम होने चाहिए। जैसे ए का नंबर क्या होता है एक, बी का नंबर क्या होता है दो, सी का नंबर क्या होता है तीन। तो ऐसे इसको याद करना होगा। और जेड का स्थान क्या होता है, छब्बीसवां अक्षर होता है जेड। तो ऐसे आपको याद करना होगा, इससे आप बहुत आसानी से कर पाएंगे। वरना फिर आप क्या करेंगे, फिर इसको लिख लीजिएगा एक पन्ने पर, क्योंकि ये काम आपका बहुत आने वाला है। तो देखो डब्लू अपान डी को कैसे हल करेंगे। डब्लू का जो मान होता है बच्चों, देखा जाता है अंकों में तेईस होता है, और अगर डी की बात करें तो चार होता है। अब यहाँ पर किया गया गया है कि तेईस को चार से गुणा करा दिया गया, इस जो चार आए हैं तेईस को चार से गुणा कर दिया गया, तो तेईस चक्कू हो जाएगा बानवे, ठीक। तो सेम यही चीज़ इसमें आपको करानी है एस अपान एच में। तो एस का जो स्थान होता है वो होता है उन्नीसवां स्थान, और एच का जो स्थान होता है वो होता है आठ। तो उन्नीस का अगर आठ से हम गुणा करा दें तो आ जाता है उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा सी ऑप्शन। ऐसे आप इसको हल करेंगे। आशा है कि ये क्वेश्चन जो है आपके समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया तो दोबारा आप इसको रोक करके देख सकते हैं। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन देखो, चार पाँच सात यानी चार सौ सत्तावन दिया गया है और इसका संबंध एक सौ चालीस से है, तो तीन सौ अट्ठारह का संबंध किससे होगा। तो इसमें देख लीजिए क्या करा गया है, चार का गुणा पाँच से कर दो तो चार पंचे बीस हो जाएगा, यानी चार गुणे पाँच गुणे सात कर दीजिए तो एक सौ चालीस आ जाएगा। चार पंचे बीस और बीस सत्ते एक सौ चालीस, तो हो जाएगा एक सौ चालीस। यानी यहाँ पर अंकों का गुणा किया गया है। कभी-कभी अंकों को जोड़ा जा सकता है, गुणा किया जा सकता है, भाग भी कर सकते हैं। तो जैसे बनने वाला होगा वैसे आपको बनाना होगा। आपको चहुमुखी ध्यान देना है, चारों तरफ विचार करना है। अब तीन का गुणा एक से कर दो, तीन एक कम तीन, और बाकी आठ से गुणा कर दो तो हो जाएगा तीन अट्ठे चौबीस। राइट आंसर आपका बी ऑप्शन बच्चों हो जाएगा। आशा है कि आपको समझ में आया होगा। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर अठहत्तर दिया गया है, टी एस आर का संबंध जिस प्रकार से ओ पी क्यू से है उसी प्रकार से एम एल के का संबंध किससे होगा। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा विचार करना है, कैसे करेंगे। देखो टी का जो बच्चों स्थान होता है वो होता है बीसवां स्थान। यहाँ पर देख लो टी का है भैया बीसवां स्थान, हम थोड़ा सा दूर दूर लिख लेंगे, आपको समझना है। और एस का स्थान होता है उन्नीस और आर का स्थान होता है बच्चों ये आपका हो जाएगा अट्ठारह, ठीक है, ये आपका अट्ठारह स्थान है। अब ऊपर के स्थानों को आप देख लीजिए कौन कौन से हैं। तो ऊपर आपका हो जाता है ओ का स्थान आपका होता है पंद्रह, ओ का स्थान पंद्रह और पी का स्थान होता है सोलह, पी का स्थान सोलह और क्यू का स्थान हो जाता है सत्रह, ठीक। तो इस प्रकार से ये किया गया। इसका मतलब आप संबंध आप देखिए, पाँच यहाँ पर बीस दिया गया है, यानी बीस नंबर वाला टी है, फिर यहाँ पर आपका आ गया पंद्रह नंबर वाला, तो बीस से पंद्रह हुआ, बीस से पंद्रह मतलब पाँच माइनस हुआ पहली बार में, ठीक। इसके बाद उन्नीस से कितना हुआ, उन्नीस से सोलह हो गया, इसका मतलब है माइनस का तीन हो गया यहाँ पर, और अट्ठारह से फिर सत्रह हो गया, इसका बाद माइनस एक हो गया। तो अगले जो ये पैटर्न दिया गया है इसमें सेम यही आपको करना है। क्या करना है, एम से आपको माइनस कितना करना है, पाँच करना है, एम से माइनस पाँच करना है, एल से आपको माइनस तीन करना है और के से आपको माइनस एक करना है। जो आपके अक्षर आ जाएंगे वही आपका सही आंसर हो जाएगा। तो आप देखो एम का बच्चों मान होता है, एम का मान आपका तेरह होता है और तेरह से अगर पाँच घटा दें तो तेरह से पाँच घटाएंगे तो बचेगा आपका आठ, और आठ का मान होता है एच, ठीक। आठ का मान क्या होता है, एच होता है। उसी प्रकार से यहाँ पर एल दिया गया है, एल से आपको माइनस का तीन करना है। एल से अगर माइनस का तीन कर दें तो एल का जो मान होता है बच्चों वो होता है, अ, जो है बारह, और बारह से अगर हम तीन माइनस कर दें तो बचेगा नौ, तीन बारह, नौ बचेगा, और नौ का जो स्थान होता है वो आई होता है, ठीक। इसी प्रकार से अगर हम बात करें के, तो के से आपको एक माइनस करना है, तो एक माइनस करेंगे तो के का स्थान कितना होता है, के का स्थान होता है, अ, यहाँ पर आपका के का स्थान पर आ जाएगा ग्यारह, और ग्यारह से घटा देंगे दस, और दस स्थान पर आता है जे। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो आंसर निकल के आएगा एच आई जे आपका निकल आएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये थोड़ा सा लिखने में दिक्कत थी इसलिए थोड़ा सा आप ढंग से समझने का प्रयास करेंगे। इसके बाद उन्यासी नंबर क्वेश्चन बच्चों दिया गया है, ग्यारह का संबंध एक सौ दस से है, तो उसी प्रकार सत्रह का संबंध बता दीजिए। तो ग्यारह का संबंध एक सौ दस, तो ग्यारह दहम एक सौ दस हो जाता है, और उसी प्रकार सत्रह का अगर हम दस से गुणा कर दें तो एक सौ सत्तर हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा, डायरेक्ट आंसर रखा है। अब ये देखो अस्सी नंबर क्वेश्चन दिया गया है, ऐसे प्रश्न तो बहुत आसान, कैसे करेंगे, के एल एम एन, यहाँ पर देखो एन एम एल के, यानी अक्षरों को उल्टा कर दिया गया है, जो लास्ट में अक्षर आया था वो पहले आ गया, फिर आपका एम जो आ, दूसरे स्थान पर लास्ट से था वो आपका पहले से हो गया दूसरे स्थान पर, तो ऐसे मतलब क्रम उल्टा किया गया है, तो आप सेम वही आप कर सकते हैं। देखो यहाँ पर आपको लास्ट में यहाँ पे एच लिखा है तो पहले आप एच लिख दीजिए, फिर आपको जी लिखना है, फिर आपको एफ लिखना है, फिर आपको ई लिखना है। जो पहले आया है उसको लास्ट में आप ले जाइए। तो ऐसे करेंगे तो आपका राइट आंसर निकल के आएगा एच जी और एफ ई। तो राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इक्यासी, क्वेश्चन नंबर इक्यासी की बात करें तो इसमें आप देखो हल करिए सी अट्ठारह एफ, इसका मान तीन सौ चौबीस। तो कैसे तीन सौ चौबीस आया, ये देखो सी का जो स्थान होता है वो होता है तीन, ठीक। हर जगह पर आपको जहां अक्षर होगा अंकों को समझना है। तो सी का स्थान तीन, इसका गुणा कर दीजिए अट्ठारह से, और एफ का स्थान छः। तो आप गुणा अगर करा दीजिए तो छः अट्ठारह तिया चौवन और चौवन छक्का हो जाएगा तीन सौ चौबीस, यानी यहाँ पर गुणा किया गया है। इसी प्रकार से इसमें भी आप करा लीजिए। तो बी का जो स्थान होता है वो आपका दो हो जाता है और दस तो यहाँ पर दिया ही गया है, और ई का जो स्थान होता है वो आपका पाँच हो जाता है। तो ऐसे हम अगर गुणा कर दें इसको तो ये हो जाएगा दो पंचे दस और गुणे दस, तो दस दहम सौ, यानी राइट आंसर आपका हो जाएगा बी ऑप्शन। इसके बाद अगर हम बात करें बयासी नंबर, तो पंखा का संबंध जिस प्रकार से बिजली से है उसी प्रकार से मोटर का संबंध किससे होगा। तो पंखा बिजली से चलता है, ठीक, तो मोटर से क्या चल, मोटर किससे चलता है, तो ये पेट्रोल से चलेगा। बी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। तो ऐसे प्रश्न जो है इस प्रकार से आपको हल करना है। तो आज की इस वीडियो में जो हमने बताया वो आपको 2020 में आए हुए प्रश्नों को हल करवाया है। इसके बाद आने वाली वीडियो में आप सभी को डे बाय डे क्लासेज होती रहेंगी, जिसमें आपको सामाजिक विज्ञान, विज्ञान, गणित, रीजनिंग के वीडियो भी उपलब्ध होंगे और प्रैक्टिस सेट के साथ साथ में आप सभी को पीडीएफ नोट्स भी उपलब्ध कराएंगे। तो आप सभी लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोग जुड़ करके निःशुल्क तैयारी कर सकें। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।